Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में हम आप सभी की डिमांड पर लेकर आए हैं प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट 2021-22 का पेपर। कक्षा 8 के विषय हिंदी का पेपर है ये, जो कि एमपी में जो आपके मध्य प्रदेश में जो एग्ज़ाम हो रहे हैं प्रतिभा पर्व मूल्यांकन वर्कशीट, उसी से रिलेटेड ये वीडियो है। तो यहाँ पर आपको पूर्णांक मिलने वाले हैं 50 नंबर, खंड ए से है 30 नंबर, खंड ब से है 20 नंबर। तो यहाँ हम पूरे पेपर का सॉल्यूशन देखेंगे। तो चलिए बिना देरी के फटाफट से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपको सबसे पहले मिलेंगे बहुविकल्पीय प्रश्न, प्रश्न क्रमांक 1 से 8 तक के हैं। तो यहाँ आपको एक सूचना दे रखी है, यात्रा कार्यक्रम की सूचना है ये, तो इसे ध्यानपूर्वक पढ़ें। अब इससे रिलेट हम क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। क्वेश्चन फर्स्ट है, खिड़की से शरीर का कोई अंग बाहर क्यों नहीं निकालना चाहिए? तो यहाँ चार ऑप्शन है, करेक्ट ऑप्शन को फिल करना है, जो कि क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, अंगों को चोट लग सकती है। सेकंड क्वेश्चन है, किस वाक्य में चादर का शुद्ध बहुवचन शब्द प्रयोग किया गया है? ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, मोहन बाजार से चादरें खरीद कर लाया। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है, छात्र किसके साथ यात्रा पर जा रहे हैं? ऑप्शंस हैं अपने माता-पिता के साथ, अपने शिक्षकों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने प्रधानाध्यापक के साथ। तो यहाँ आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा सूचना के अकॉर्डिंग अपने शिक्षकों के साथ। क्वेश्चन फोर्थ है, यात्रा में ले जाने वाले सामान की कौन सी सूची सही है? यहाँ ऑप्शन हो जाएगा करेक्ट आपका ऑप्शन सी, चादर, कपड़े, पानी की बोतल। नेक्स्ट आपको एक पोस्टर दिया गया है, इसे ध्यानपूर्वक देखें। अब इससे रिलेट हम क्वेश्चंस देखेंगे। पोस्टर है विश्व पर्यावरण दिवस से संबंधित, जहां पर आपको एक संकल्प भी दे रखा है। तो यहाँ क्वेश्चन फिफ्थ है, इससे रिलेट प्रकृति से जितना हम लेंगे उसका दुगुना हम वापस भी करेंगे, क्योंकि आंसर हो जाएगा आपका करेक्ट ऑप्शन बी, दुगुना वापस देने पर प्राकृतिक संतुलन बना रहता है, बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स्थ है, विश्व पर्यावरण दिवस मनाने का क्या कारण है? यहाँ आंसर हो जाएगा आपका करेक्ट ऑप्शन बी, प्रकृति संरक्षण के प्रति जागरूकता। सेवेंथ क्वेश्चन है, पोस्टर में दिया गया चित्र किस बात का प्रतीक है? यहाँ आंसर करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रकृति बचाने का। नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं, पूरे विश्व में मनाते हैं विश्व पर्यावरण दिवस। तो यहाँ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, पूरे विश्व में। नेक्स्ट आपको मिलेगा प्रश्न क्रमांक 9 से 13 लघु उत्तरीय प्रश्न, जिसमें आपको लघु उत्तर देने हैं। प्रश्न संख्या नाइन नौ है, रहीमन पानी रखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानस चून। उपयुक्त पंक्तियों में पानी शब्द मोती और मानुस के लिए किस अर्थ में प्रयुक्त किया गया है? तो यहाँ आंसर लिखेंगे मोती के लिए चमक, मानुस के लिए इज्जत यानी विनम्रता।
टेंथ क्वेश्चन है, प्रश्न क्रमांक नौ की ही पंक्तियाँ किस छंद की हैं, छंद का नाम और उसकी विशेषता लिखिए। तो दोहा छंद की है पंक्तियाँ, यह अर्धसम मात्रिक छंद है। यह दो पंक्ति का होता है, इसमें चार चरण माने जाते हैं। इसके विषम चरणों अर्थात प्रथम तथा तृतीय में तेरह तेरह मात्राएँ तथा सम चरणों अर्थात द्वितीय तथा चतुर्थ में ग्यारह ग्यारह मात्राएँ होती हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन है, पत्र कितने प्रकार के होते हैं, संबंधियों को लिखे जाने वाले पत्र किस प्रकार में आते हैं? तो यहाँ लिखेंगे पत्र दो प्रकार के होते हैं, अनौपचारिक पत्र और औपचारिक पत्र। संबंधियों को जो लिखे जाते हैं पत्र वो कहलाते हैं अनौपचारिक पत्र। ट्वेल्व क्वेश्चन है, वह मन ही मन बड़े देव को मनाने लगी, बड़े देव मेरे बाबा को बचा लेना, उनका प्यास के मारे बुरा हाल है, पानी नहीं मिला तो वे मर जाएँगे। उपयुक्त अनुच्छेद में उचित स्थान पर उचित विराम चिन्ह लगाकर पुनः नीचे लिखिए। तो यहाँ आपको ठहराव भी नहीं दे रखा है, यहाँ कॉमा लगाना है वहाँ नहीं दे रखा है, तो हमें सही विराम चिन्ह का यूज़ करना है दिए गए सेंटेंस में। तो लिखेंगे वह कॉमा मन ही मन कॉमा बड़े देव को मनाने लगी है, फुल स्टॉप। बड़े देव मेरे बाबा को बचा लेना, उनका प्यास के मारे बुरा हाल है, पानी नहीं मिला कॉमा तो वे मर जाएँगे। तो यहाँ फुल स्टॉप लगा देंगे, ठीक है, पूर्ण विराम चिन्ह। तो इस तरह से हमने कंप्लीट किया है विराम चिन्हों का यूज़ करते हुए इस सेंटेंस को। थर्टीन है, डॉक्टर अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन क्यों कहा जाता है? तो यहाँ आंसर लिखेंगे, डॉक्टर अब्दुल कलाम एक भारतीय एरोस्पेस वैज्ञानिक थे और अग्नि और पृथ्वी मिसाइलों के विकास और संचालन में अहम भूमिका निभाई थी। उन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में भारत के पोखरण दो न्यूक्लियर टेस्ट में एक बड़ा संगठनात्मक, तकनीकी और राजनीतिक रोल अदा किया था, इसलिए इन्हें मिसाइल मैन कहा जाता है। अब है आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो कि आपके हैं 14, 15 और 16, ठीक है। तो यहाँ आपको केयरफुली रीड करके आपको इनको आंसर देने हैं क्योंकि काफ़ी अच्छे मार्क्स के क्वेश्चंस हैं, ये चार चार नंबर के मार्क्स के क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो यहाँ 14 क्वेश्चन देखता है, 14 क्वेश्चन जो आपको दे रखा है वो है एक पद्यांश। इस पद्यांश को आपको केयरफुली रीड करना है। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पद्यांश नहीं है, यहाँ पर गलत दे रखा है, ये गद्यांश है। तो गद्यांश को पढ़ करके इसे जो नीचे लिए दिए गए क्वेश्चन है इससे रिलेट तो उनके आंसर आपको करने हैं। तो आप इसे पढ़िए, ठीक है, मैं आपको आंसर बता रही हूँ। तो यहाँ दिए गए गद्यांश से रिलेटेड क्वेश्चन है, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। तो यहाँ शीर्षक होगा सकारात्मक सोच। सेकंड क्वेश्चन है, इस गद्यांश का अर्थ अपने शब्दों में लिखिए। तो यहाँ लिखेंगे, यदि हमें सफलता हासिल करनी है तो हमें उसके लिए अपनी मानसिक सोच भी बनानी होगी, क्योंकि जब हमारे मन में नकारात्मक भाव या सोच होगी तो परिणाम भी निराशाजनक होगा। अतः सर्वप्रथम सकारात्मक सोच ही सफलता और उन्नति की कुंजी है। अगर हम नकारात्मक यानी नेगेटिव थॉट्स लाएंगे कि हमारा उन्नति नहीं हो सकती या फिर हम किसी एग्ज़ाम में पास नहीं हो सकते हैं तो हम उसी की अनुरूप कार्य करने लगेंगे और हमें निराशा ही मिलेगी। अगर हम ये सोचते हैं कि मुझे मेहनत करनी है और मैं आगे उन्नति करूँगा और मुझे डेफिनेटली उस एग्ज़ाम में सक्सेस मिलेगी तो डेफिनेटली सक्सेस मिलती है, चाहे उसके लिए टाइम लगे, बट मिलती ज़रूर है। तो इसलिए सकारात्मक सोच का होना बहुत अनिवार्य है, विद्यार्थी जीवन में तो बहुत ही ज़्यादा अनिवार्य है। ठीक है, तो ये था इसका हिंदी अर्थ। अब देखते हैं फिफ्टीन क्वेश्चन, अपराजिता पाठ के अनुसार डॉक्टर चंद्रा को अपराजिता क्यों कहा गया है? आंसर लिखेंगे, क्योंकि डॉक्टर चंद्रा ने पक्षाघात से पीड़ित होने के बावजूद भी अपने जीवन को एक चुनौती की तरह लिया और उन्होंने पराजय स्वीकार नहीं की। वह जीवन में संघर्ष करती रही और उन्होंने अपने प्रयासों को जारी रखा। और लास्ट क्वेश्चन है आपका, छोटा नागपुर क्षेत्र में अंग्रेजों के विरोध में हुए आंदोलन में शहीद बिरसा मुंडा की भूमिका को लिखिए। तो यहाँ लिखेंगे, मुंडा एक जनजातीय समूह था जो छोटा नागपुर पठार यानी झारखंड निवासी था। बिरसा जी को 1900 में आदिवासी लोगों को संगठित करते देख ब्रिटिश सरकार ने आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया और तथा उन्हें दो साल की सजा दी गई थी। बिरसा मुंडा ने मुंडा लोगों को अंग्रेजों से मुक्ति पाने के लिए अपना नेतृत्व प्रदान किया था। तो इस तरह से ये था आपका हिंदी पेपर का कम संपूर्ण जो है आपका पेपर। तो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा और डेफिनेटली आप जो इसकी पूर्णांक हैं उनसे पूर्ण पूर्णांक हासिल करेंगे। तो हमारा चैनल आप सभी के लिए यही दुआ करता है कि आपको अपनी आने वाली एग्ज़ाम जो एग्ज़ाम हो रही हैं उनमें पूर्णांक जो आपके पूर्णांक है पचास नंबर, पचास में से पचास आप अर्जित करें और प्रत्येक विषय से अर्जित करें। हमारे चैनल द्वारा सभी विषयों के आपकी जो एग्ज़ाम पेपर हैं उनके संपूर्ण सारांश, संपूर्ण जो क्वेश्चन आंसर्स हैं वो बताए गए हैं। अगर आपने कोई भी वीडियो मिस कर दिया है तो आप हमारी चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखी है, वहाँ पर जाकर के उन वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो हम फिर मिलते हैं आपकी कक्षा से रिलेट आप और भी महत्वपूर्ण वीडियोस के साथ, और उम्मीद करते हैं कि आपका एग्ज़ाम बहुत अच्छा हो। हमारी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। तो इसी के साथ लेते हैं हम विदा। इसी तरह हम आपकी कक्षा से रिलेट और भी वीडियो लाते रहेंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।